एक बार गौतम बुद्ध अपने कुछ सिस्यों के साथ एक नदी के किनारे से गुजर रहे थे साम का समय था डूपता हुआ सूरज अपनी लालिमा से वाता ब्रण को अकर्शक बना रहा था बुद्ध ने देखा कि कुछ बच्चे नदी के किनारे पड़ी गीली मिट्टी से छोटे छोटे घर बना रहे थे वो बच्चे इतने परसन्य थे कि जैसे उन्हें सब कुछ मिल गया हो अब उन्हें और किसी भी चीज की अब शक्ता नहीं है वो अपने घर बनाने के काम में पूरी तरह से तल्लीन थे, उसमें खोई हुए थे, यह देख बुद्ध और उनके सीसे, वही खड़े होकर बच्चों के इस खेल को देखने लगे, तभी थोड़ी देल बाद एक बच्चे का पैर दूसरे बच्चे के बनाई हुए घर से टकर गया और उसके मिट्टी के घर का आकार बिगड़ गया, इस पर वह दूसरा बच्चा चिलाया, तुमने यह क्या कर दिया, तुम्हें पता है, मैंने इसे कितनी महनस से बनाया था, आज की बाद तुम मेरे मित्र नहीं हुँ, तुम्हारी और मेरी मित्रता खत्म, इसके वह दूसरा बच्चा अपना घर बनाने लगता है, थोड़ी देर बाद उन बच्चों की माताएं आती हैं, जो की नदी में कपड़े धो रही थी, और आकर कहती है, चलो बच्चों, आप साम हो गई, इसलिए अब घर चलो, इतना सुनते ही, वो सारे बच्चे, अपने बना इस बात की सुध नहीं थी, कि कौन किसका घर तोड़ रहा है, थोड़ी देर तक उछलकूद करने के बाद, वो बच्चे, एक दूसरे के कंदों पर हाथ रखे, मस्ती मजा करते हुए, वहां से चले गए, जब तक उन बच्चों ने यह माना हुआ था, कि ये घर उनके हैं, तो उन बच्चों के बीच दडाईयां भी हो रही थी, उनकी मितरता भी तूट रही थी, लेकिन जैसे ही बच्चों को पता चला कि रात होने बाली है, और अब उनके असली घर जाने का समय आ चुका है, तो बच्चों का मिट्टी के घर के प्रती मुह समाप्त हो गया, और उन्हों ने खुद ही कूद कूद कर उन्हें तोड़ा और खेलते कूदते अपने घर चले गए, इस घटना को बुद्ध और उनके सिस्य पूरे ध्यान से देख रहे थी, लेकिन जाते हुए बच्चों को देख कर बुद्ध मुस्कुरानी लगे, तो सिस्यों ने असली घर वापस जाना ही पड़ेगा, उस इनसान का, इस संसार के प्रती, सारा मूह, सारा रस, समाप्त हो जाता है, जैसे जब उन बच्चों को यह महसूस हो गया, कि यह तो उनकी ही बनाई हुई दुनिया थी, जिसमें वो कुछ देर के लिए खो गए थे, उनका असली घ कहीं और है, तो उन्होंने खुद ही अपने उन मिट्टी के घरों को तोड़ दिया, और उनसे मुक्त हो गए, बुध ने आगे कहा, लोग मुझसे पूछते हैं, कि हमें संसार से मुक्ती कैसे मिलेगी, जबकि तुम्हें मुक्त होने की जरूत नहीं है, तुम पहले से ही यह तो बस एक सपना है, जिसे तुम सच मान कर जीए चले जा रहे हो, लेकिन यह सपना भी एक दिन तूठी जाएगा, क्योंकि सभी सपने अंतता तूठी जाते हैं, यह भी तूठ जाएगा, जब तक उन बच्चों ने उन मिट्टी के घरों से खुद को जोड़ रखा था उन्हें अपना माना हुआ था, तब तक उनके अंदर यह भै भी बैठा हुआ था, कि कहीं यह तूठ न जाएं, कहीं कोई इनको नुक्सान न पहुँचा दे, लेकिन जैसे ही रात होने को आती है, उन बच्चों का, उनके असली घर जाने का समय आता है, उनका उन मिट्टी बस एक सपना है, जिसमें तुम जिये चले जा रहे हो, और यह सपना किसी भी च्छन तूट सकता है, जिन चीजों और लोगों को तुम अपना मानते हो, वो तुम्हारे हैं ही नहीं, ये तो बस तुम्हारा भ्रहम है, और दुनिया में लाखों लोगों का यह भ्रहम हरोच तुम्हारा भी तूटेगा बुद्रे थोड़ा गंभीर होकर कहा सबसे जरूरी बात यह जीवन एक सपना तो है ही लेकिन साथ ही साथ यह सत्य को जानने का एक औसर भी है अब यह आपके उपर है कि आप इस हाथ आए औसर को चिंता या तनाव में बिताते हैं या फिर एक सार्तक खोज में क्योंकि एक बात तो निश्चित है कि हम सभी हर एक पल बीतने के साथ ही अपनी मौत के और करीब पहुंचते जा रहे हैं और एक ना एक दिन हम सब को उसका सामना करना ही पड़ेगा अगर आप लोग इस नजरिये के साथ इस जीवन को देख पाए तो दुनिया की कोई भी परसानी कोई सभी दुख आपको असांत और परिसान नहीं कर पाएगा आपके मन के असांत होने का केबल एक ही कारण है सत्य को ना देखना सत्य क्या है कि खुशी और आनन हमारे ही भीतर है लेकिन हम उसे बाहर की चीजों और दूसरे लोगों में खोशते रहते हैं और उदास होते रहते हैं सत्य क्या है कि खुशी उसमें नहीं जो हमें मिलेगा बल्कि उसमें हैं जो भी हमारे पास हैं सत्य क्या है कि खुशी कुछ करने या पाने से नहीं मिलती बलकि खुश रहना तो हमारा स्वभाव है सत्य क्या है कि जीवन बीता जा रहा है और हम अभी भी कुछ नहीं कर रहे हैं बस इसलिए मनसांद है दोस्तों हर परिश्चिती में खुश रहना एक चुनाओ है और फिर धीरे धीरे ये चुनाओ हमारा स्वभाव बन जाता है ऐसे यह और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में